बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं 11th class physics, chapter number है जी हमारा 4, वर्क एंड एनर्जी, और लेक्चर 4 हम आज सीखेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है work done in the gravitational field. बच्चों ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से शॉर्ट और लॉन्ग दोनों क्वेश्चन आ सकते हैं। अब क्वेश्चन आपसे किस तरह से पूछा जा सकता है पेपर में, पहले मैं वही आपके साथ शेयर कर देता हूँ ताकि जब आप सीखेंगे तो आपके अंदर माइंड में वो चीज़ें पहले से हों। पहला question, prove that work done in the gravitational field along a close path is zero. कि gravitational field के अंदर एक क्लोज पाथ के अंदर रहते हुए जो आप वर्क करते हैं वो ज़ीरो है, ये साबित करें। दूसरा क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है, work done in the gravitational field is independent of path. आपने ये प्रूव करना है, prove that the work done in the gravitational field is independent of path. ये दो क्वेश्चन आ सकते हैं जो मेन और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इसके अलावा आपसे छोटे शार्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, डेफिनेशन पूछी जा सकती है कुछ, ठीक है। gravitational field क्या होती है, फील्ड स्ट्रेंथ क्या होती है, कंजर्वेटिव फील्ड क्या होती है, कंजर्वेटिव फोर्स की एग्जांपल्स ऑब्जेक्टिव में पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको सीखनी हैं। तो स्टार्ट करेंगे जी। सबसे पहले हम बात करेंगे gravitational field होती क्या है। पहले मैं आपको ये डीपली एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आपका कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए। देखो बच्चों, मैं एक मैग्नेट की हेल्प से ना आपको सिखाता हूँ। ये एक मैग्नेट है, उसका हम ये सा-, साउथ पोल जो है वो शो कर रहे हैं। अब इसके अराउंड ना एक रीजन है यहाँ पे, इस रीजन के अंदर अगर कोई और मैग्नेट आएगा तो वो फोर्स महसूस करेगा। अगर मैं यहाँ से इधर से एक नॉर्थ रखूँगा तो इसकी कोई रिपल्शन अट्रैक्शन नहीं होगी। यहाँ पर अगर मैं नॉर्थ वाला फेस लेके आता हूँ ऐसे तो कोई अट्रैक्शन नहीं होगी, इधर से भी कोई अट्रैक्शन नहीं, यहाँ से भी कोई अट्रैक्शन नहीं, इधर से आ जाए कोई अट्रैक्शन नहीं। लेकिन जैसे ही मैं इस रीजन में इंटर होऊंगा ऐसे नॉर्थ पोल के साथ, तो अब इसके ऊपर अट्रैक्शन आना स्टार्ट हो जाएगी। भले ही थोड़ी फोर्स है क्योंकि फासला ज़्यादा है दरमियान में, लेकिन ये इसकी तरफ अट्रैक्शन करना स्टार्ट कर देगा। किसी भी डायरेक्शन से आप आ जाएं, इधर से आप आ जाएं, इसमें रीजन में जैसे इंटर होंगे इस रीजन में तो आप फील करेंगे कि मैग्नेट जो है वो इसकी तरफ अट्रैक्शन फील कर रहा है, ठीक है। अब आप आगे आगे बढ़ते रहें, यहाँ पे ले आएँ, इस लोकेशन पर ले आएँ, तो हर जगह किसी भी पॉइंट के ऊपर ले आएँ इस रीजन में, तो वो अट्रैक्शन जो है वो करेगा, ठीक है, अट्रैक्शन होगी इनके दरमियान।
अब ज़रूरी नहीं है कि आप नॉर्थ पोल ही लेकर आएँ, आप साउथ पोल भी लेकर आएंगे तो इस रीजन से बाहर तो वो कोई रिपल्शन शो नहीं करेगा, जैसे ही इस रीजन में इंटर होगा तो वो रिपल्शन शो कर, करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो एक मैग्नेट के गिर्द ये एक रीजन है, ठीक है, कि जहाँ पर कोई दूसरा मैग्नेट आएगा तो वो फोर्स महसूस करेगा। ये जो रीजन है, ये जो इलाका है, ये इस मैग्नेट की फील्ड है जिसको हम मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। मैंने मैग्नेटिक फील्ड की एग्जांपल से इसलिए समझाया क्योंकि ये हमने रियल लाइफ में देखा हुआ होता है, ठीक है। ओके, तो आपने देख लिया कि इस मैग्नेट के इर्द गिर्द एक ख़ास इलाका है कि जहाँ पर कोई और मैग्नेट आएगा तो वो फोर्स महसूस करेगा। तो हमने कहा कि ये इस मैग्नेट की फील्ड है जिसे हम मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। इसी तरह से अर्थ के इर्द गिर्द भी एक ख़ास इलाका होता है, एक रीजन होता है कि जहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट आएगा तो वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स को फील करेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ड्रा कर देता हूँ, छोटी सी अर्थ बना देता हूँ मैं यहाँ पर। ये आगे जी हमारे पास अर्थ और इसके अराउंड ये इसका सेंटर है, इसके अराउंड भी एक ऐसा रीजन होगा कि जहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट आएगा तो वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स को फील करेगा, जिसकी वजह से ऑब्जेक्ट जो है वो अर्थ की तरफ अट्रैक्ट होती है ऐसे, ठीक है। अब ये जो रीजन है ना अराउंड द अर्थ, इस रीजन को हम gravitational field कहते हैं, ठीक है। ओके, इसको हम डिफाइन कैसे करेंगे ज़रा देखिए। The region around the earth in which it can exert its gravitational force on the other bodies is called gravitational field. तो आपको यहाँ से समझ आ गई होगी ये बेसिकली अर्थ के अराउंड एक रीजन है, एक इलाका है कि जिस इलाके में कोई ऑब्जेक्ट आएगा तो वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स को महसूस करेगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको इस मैग्नेट वाली एग्जांपल से अच्छा से समझ आ गया होगा कि gravitational field क्या होता है, क्योंकि इसको तो ऑब्जर्व करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन इसको हम आसानी से ऑब्जर्व कर सकते हैं। हमने रियल लाइफ में मैग्नेट से खेला होता है, ठीक है, तो हमें पता होता है कि हम एक ख़ास डिस्टेंस तक अगर लाएंगे तो फिर वो अट्रैक्शन शो करता है, उससे पहले अट्रैक्शन शो नहीं करेगा, ठीक है। तो बच्चों ये था हमारा फर्स्ट पॉइंट जिसमें हमने देखा कि gravitational field होती क्या है। अब नंबर टू पॉइंट के हम डिस्कस करेंगे gravitational field स्ट्रेंथ को। Gravitational field स्ट्रेंथ क्या होती है बच्चों? बिल्कुल सिंपल और आसान है ये पॉइंट भी। स्ट्रेंथ क्या होता है? आपसे पूछा जाता है आपकी क्लास की स्ट्रेंथ कितनी है, यानी आपसे क्वांटिटी पूछी जा रही है, तादाद पूछी जा रही है, अमाउंट पूछी जा रही है, ठीक है। तो gravitational field स्ट्रेंथ को आप अपने माइंड के लिए समझने के लिए इतना समझ लें कि कहाँ पर gravitational field स्ट्रॉन्ग है, कहाँ पर gravitational field वीक है, कितनी स्ट्रॉन्ग है, कितनी वीक है, ये बताती है gravitational field स्ट्रेंथ।
ओके, तो अब इसको डिफाइन जो किया गया ना, वहाँ स्टूडेंट्स को एक एतराज़ होता है कि सर ये डेफिनेशन इसकी किस तरह से है। देखिए ग्रेविटेशन है जी, gravitational force per unit mass is called gravitational field strength. ठीक है, एक यूनिट मास जितनी ग्रेविटेशनल फोर्स महसूस करता है उसको हम gravitational field स्ट्रेंथ कहते हैं। ये कैसी डेफिनेशन है, समझने में मुश्किल होती है, अंडरस्टैंड करने में इसको मसला होता है। तो मैं आपको समझाता हूँ। देखियो बच्चों, जो चीज़ें आप देख नहीं सकते उनको आप फील करते हैं। ठीक है, मैं आपको एक छोटी सी गेम बताता हूँ, शायद आपने खेली भी हो। अक्सर बच्चे क्या करते हैं, एक बच्चे की आंख पे जो है वो पट्टी बांध दी जाती है, बाकी उसके आसपास सारे घूम रहे होते हैं। अब उसने बिना देखे अपने आसपास अपने दोस्तों को पकड़ना होता है, अब वो देख नहीं पा रहा, तो फिर क्या होता है, वो फील करता है, कोई बात करता है उसको सुनता है, ठीक है, वो फील करता है कि यहाँ से आवाज़ आ रही है, तो वो उसको पकड़ लेता है। किसी के कदमों की आवाज़ उसकी तरफ आती हुई मालूम होती है, ठीक है, कोई पास से गुजरे उसको तेज़ी से हवा मालूम होगी या कुछ भी ऐसा होगा, वो फील करेगा अपने सेंसेस को यूज़ करता हुआ और उसको पकड़ लेगा। जैसे खेलते हुए अचानक सामने आके आवाज़ बोली जाती है, कोई भी आवाज़ निकालता है सामने आके, तो वो फ़ौरन से गैस कर लेता है कि मुझे आवाज़ सामने से आई है, उसको ऐसे पकड़ लेता है। तो याद रखें, जब हम चीज़ों को देख नहीं सकते फिर उनको फील करके हम इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं। जब आपकी आंखों पे पट्टी थी आप देख नहीं सकते थे, आप महसूस कर रहे थे कि आवाज़ कहाँ से आ रही है। आवाज़ अगर सामने से आएगी तो आप सामने से ऐसे उसको पकड़ने की कोशिश करेंगे, आवाज़ अगर पीछे खड़ा आपको कोई लगाएगा तो आप फ़ौरन से मुड़ के उसको पकड़ लेंगे। क्या किया आपने, देखा तो नहीं ना, आपने फील किया साउंड को, ठीक है, और उसकी हेल्प से आपने वो पता चलाया। अब आप gravitational field के अंदर हैं, क्या आपको फील्ड नज़र आ रही है? क्या आपको लगता है ये फील्ड इधर मुझे कोई ऐसी कोई ऑब्जेक्ट नज़र आ रहा है जिसमें मैं कहूँ ये देखो ये फील्ड है? तो इसको समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसको देखना। तो जब हम इसको देख नहीं सकते तो फिर हमने इसको फील करना होता है। फील हम कैसे करते हैं, हम एक यूनिट मैस लेके आते हैं और उस यूनिट मैस को gravitational field में रखते हैं, फिर देखते हैं कि ये यूनिट मैस कितनी फोर्स महसूस करता है। अगर वो यूनिट मैस थोड़ी फोर्स महसूस करे तो हम कहेंगे कि यहाँ पर gravitational field स्ट्रेंथ वीक है। अगर वो यूनिट मैस ज़्यादा फोर्स महसूस करे तो हम कहेंगे यहाँ पर gravitational field स्ट्रेंथ जो है वो स्ट्रॉन्ग है। अब ज़रा देखिए, ये हमारे पास, अ, अ, gravitational field है। मैं एक ऑब्जेक्ट को यहाँ पे रख देता हूँ, यहाँ पर एक यूनिट मैस है मेरे पास, ठीक है, लेट सपोज वन किलोग्राम। अब यहाँ रख के मैं फील करूँगा कि इसके ऊपर अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स कितनी एक्ट हो रही है।
यहाँ पर अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स कम एक्ट हो रही होगी तो यहाँ पर फील्ड जो है वो कमज़ोर होगी, वीक होगी, ठीक है। Gravitational field स्ट्रेंथ यहाँ पर लो होगी, कम होगी। क्यों ऐसा क्यों? आप जानते हैं कि दो ऑब्जेक्ट के दरमियान जब फासला बढ़ता है तो उनके दरमियान फोर्स कम हो जाती है, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन आपको आता है। तो ये ऑब्जेक्ट अर्थ के सेंटर से दूर है ना, तो इसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स कम हो अप्लाई होगी। अगर ग्रेविटेशनल फोर्स यहाँ कम अप्लाई होगी तो यहाँ पर फील्ड कमज़ोर है, gravitational field स्ट्रेंथ यहाँ पर कम है, ठीक है। और अगर मैं एक इसी ऑब्जेक्ट को अर्थ के करीब ले जाता हूँ यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर लेकर जाऊँगा तो इसके और अर्थ के दरमियान फासला कम हो गया। जब दो ऑब्जेक्ट के दरमियान फासला कम होता है तो ग्रेविटेशनल फोर्स उनके दरमियान बढ़ जाती है, ठीक है। तो अब यहाँ फोर्स ज़्यादा मालूम होगी, तो ये यूनिट मास अगर ज़्यादा फोर्स मालूम करेगा तो हम समझ जाएंगे यहाँ पर फील्ड स्ट्रॉन्ग है। तो इससे हमने क्या सीखा, जैसे जैसे हम इससे दूर जाते जाएंगे ना तो gravitational field जो है वो कमज़ोर होती जाएगी, gravitational field स्ट्रेंथ कम होती जाती है, ठीक है। तो बच्चों ये था कंसेप्ट gravitational field स्ट्रेंथ का। इसीलिए हम कहते हैं कि एक यूनिट मास जितनी ग्रेविटेशनल फोर्स महसूस करता है वो डिफाइन करती है जी आपकी gravitational field strength at that point, ठीक हो गया। तो फिर से देख लें डेफिनेशन को, gravitational force per unit mass, एक यूनिट मास कितनी ग्रेविटेशनल फोर्स को फील करता है, इसका gravitational field स्ट्रेंथ, ठीक है। इसका फार्मूला भी आप ऐसे लिखेंगे, gravitational force divided by mass, तो आपके पास gravitational, अ, field स्ट्रेंथ आ जाएगी। उसके बाद बच्चों हम बात करते हैं जी कंजर्वेटिव फील्ड की। ये कंजर्वेटिव फील्ड क्या होती है, अब ज़रा इसको भी देख लीजिए। कंजर्वेटिव फील्ड एक ऐसी फील्ड है कि जिस फील्ड के अंदर रहते हुए अगर आप एक क्लोज पाथ के अलोंग वर्क करेंगे, एक क्लोज पाथ के अलोंग वर्क करेंगे तो आपका वर्क ज़ीरो होगा। आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाते हुए जो वर्क करेंगे वो इंडिपेंडेंट ऑफ पाथ होगा, यानी इस पॉइंट से इस पॉइंट तक आपने जाना है। आप चाहे यहाँ से यूं जाएं, चाहे ऊपर से होकर यूं जाएं, चाहे नीचे से होकर ऊपर आएं, कोई भी पाथ इस्तेमाल कर लें, ऐसे रैंडम पाथ कोई भी अप्लाई, अप्लाई कर लें आप, तमाम के तमाम केसेस के अंदर जो आपके पास वर्क होगा वो सेम रहेगा। Work is independent of path, ठीक है। तो ऐसी फील्ड जिसमें अगर क्लोज पाथ में वर्क करें तो वो ज़ीरो होगा। ऐसी फील्ड कि जिसमें एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट, पॉइंट तक जाते हुए हम कोई सा पाथ यूज़ कर लें, वर्क जो है वो आपके पास सेम आए, तो हम कहेंगे जी ये हमारे पास जो फील्ड है ये कंजर्वेटिव फील्ड है। इसको हम कैसे डिफाइन करते हैं ज़रा देखिए।
The field in which the work done is independent of path followed or work done in a closed path is zero. दोनों बातें मैंने बता दी हैं आपको, और यही हमारे दो मेन पॉइंट हैं कि जिनको हमने प्रूव करना है, ठीक है। अब ये भी कहा जा सकता है कि प्रूव करें कि जो gravitational field है वो एक कंजर्वेटिव फील्ड है, ऐसा भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसलिए ये चीज़ माइंड में रखें कि ये क्या होता है। इसकी जो एग्जाम्पल है हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड है, यानी एक चार्ज के अलोंग जो फील्ड होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी कंजर्वेटिव फील्ड है। Gravitational field की एग्जांपल आप ले सकते हैं, ठीक है, ये भी एक कंजर्वेटिव फील्ड है, उसको हम अभी प्रूव भी करेंगे, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद अगर हम बात करें कंजर्वेटिव फोर्सेस की, तो इसी से रिलेटेड फोर्सेस जो gra-, gravitational field में जो फोर्स होती है उसको ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। तो ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो कंजर्वेटिव फोर्स कहलाती है। इलेक्ट्रिक फील्ड में जो फोर्स होती है वो इलेक्ट्रिक फोर्स होती है और उसको हम कंजर्वेटिव फोर्स कहते हैं। नॉन कंजर्वेटिव फोर्स कौन सी होती हैं? ऐसी फोर्सेज होती हैं जी नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेज के जो डिफरेंट पाथ के अलोंग डिफरेंट वे में लगती हैं, ठीक है। पाथ चेंज करेंगे तो उन फोर्स की वैल्यू चेंज हो जाएगी। उसमें हमारे पास फ्रिक्शनल फोर्स आ जाती है और नॉर्मल रिएक्शन फोर्स आ जाती है। तो बच्चों अब हम बढ़ते हैं जी अपने जो मेन हमारा टास्क है, जो हमने प्रूव करना था कि work done along a close path in the gravitational field is zero. तो चलिए उसको प्रूव करते हैं। Work done along the close path, कोई सा क्लोज पाथ ले लें, हम एक ट्रायंगल की शेप ले सकते हैं। आप देखें ये ट्रायंगल की शेप है, ठीक है। आप यहाँ से इधर जाएं, फिर इधर आएँ और फिर वापस उसी पॉइंट पर आ जाएंगे, तो ये एक क्लोज पाथ बन जाता है। कोई सा क्लोज पाथ ले सकते हैं आप, एक रेक्टेंगल ले सकते हैं, एक स्क्वायर ले सकते हैं, ठीक है। तो हमने ये एक इजी सा क्लोज पाथ ले लिया, ये ट्रायंगुलर शेप है, ठीक है। अब हमने ये प्रूव करना मैथमेटिकली कि देखो ये एक क्लोज पाथ है, इसके ऊपर बॉडी ने कुछ वर्क किया इस क्लोज पाथ के अलोंग, ठीक है, और वो वर्क जो है वो कितना है, ज़ीरो है। टोटल वर्क जो है इस क्लोज पाथ के अलोंग कितना है, ज़ीरो। ये बात हमने प्रूव करनी है, ठीक है। तो चलिए जी देखते हैं। ये पाथ ये आप देख सकते हैं एक ट्रायंगुलर शेप में है, इसमें जो थ्री साइड्स हैं इसकी, इस पाथ की लेंथ को डी वन का नाम दे दें, इसको हमने डी टू का नाम दिया और इसको हमने डी का नाम दे दिया, ठीक है। तो हम एक ऑब्जेक्ट लेते हैं जो कि इस पाथ के अलोंग पहले यूं जाता है, उसके बाद फिर यूं आता है और उसके बाद फिर यहाँ पर, तो ये एक क्लोज पाथ बनाता है। मैंने यहाँ पर एरो से शो किया उसको, उसके पाथ को, ठीक है। तो अब हम इसके जो थ्री साइड्स हैं ना, तीनों साइड्स के अलोंग वर्क कैलकुलेट करते हैं, उस सारे वर्क को फिर ऐड कर लेंगे और देखेंगे वो टोटल वर्क हमारे पास ज़ीरो होता है या नहीं होता। चलिए देखते हैं जी। सबसे पहले हम जी वर्क कैलकुलेट कर लेते हैं, work from C to B, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं ना हम, यहाँ से इस ल-, इसका जो नाम है ना इस साइड का वो सी भी है, सी पॉइंट से बी पॉइंट तक, ठीक है। और ये जो फासला है इस फासले का नाम हमने डी टू रखा था, ठीक है, डी वन है, चलें जी, इसको डी वन कर देते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो, इसको हम डी टू कर देते हैं, ठीक है। ओके, तो work from C point to B point, C point से बी पॉइंट पर जाते हुए जो वर्क हमने कैलकुलेट करना है, ठीक हो गया। ज़रा देखिए वर्क आप कैसे कैलकुलेट करते हैं। वर्क आपके पास बराबर होता है W is equals to F D cos of theta, ठीक है। तो सी पॉइंट से डी पॉइंट तक जाते हुए जो इसने फोर्स इसके ऊपर एक्ट हो रही है, क्योंकि हम gravitational field के अंदर वर्क कैलकुलेट करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर जो फोर्स इसके ऊपर एक्ट होगी वो ग्रेविटेशनल फोर्स होगी जो कि वेट के बराबर होती है। तो वेट को मैंने डब्ल्यू से शो किया। अब वो वेट जो है वो याद रखें हमेशा डाउनवर्ड एक्ट होता है, ठीक है। तो इसके ऊपर जो वेट की फोर्स है वो इस तरह से एक्ट हो रही है डब्ल्यू, ठीक है, और बॉडी का डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में। तो आप मुझे बताइए कि इस केस के अंदर डिस्प्लेसमेंट इधर है और जो फोर्स है वेट की वो नीचे है, इनके दरमियान एंगल क्या बनता है 90 डिग्री का, ठीक है। तो वर्क क्या होगा फिर हमारे पास, W from C point to B point is equals to force क्या है W, ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट क्या कवर किया इसने जाते हुए इधर को डी टू, ठीक है, और कॉज ऑफ थीटा होता है। अब थीटा की वैल्यू यहां पर कितनी है 90 डिग्री इस केस के अंदर, क्योंकि वेट ऑलवेज एक्टिंग डाउनवर्ड, ठीक है, नीचे को एक्ट हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में है, तो दोनों में हमारे पास जो एंगल बनता है वो 90 डिग्री का बनता है। और आप जानते हैं कि कॉस 90 डिग्री पे क्या होता है, जीरो होता है। W D two into zero, so the work from point C to B is zero, कुछ भी वर्क नहीं होगा, ठीक है, जीरो वर्क है। ओके, फिर इस पाथ के अलोंग देख लेते हैं। अब यहाँ से यहाँ पर जाते हुए कितना वर्क हुआ, ठीक है, वो वर्क हो जाए हमारा W from point B to point A, point B से पॉइंट ए पर जाते हुए, ठीक है। ये डायग्राम मैंने बिल्कुल आपकी बुक के अकॉर्डिंग इसलिए बनाई है ताकि आपको समझने में आसानी हो। जब आप याद करते हैं तो बुक से याद करते हैं, तो अगर मैं डायग्राम कुछ और बनाऊंगा, बुक में कुछ और होगी, तो शायद आपको कन्फ्यूजन हो सके। तो इसलिए मैंने सेम टू सेम बुक वाली डायग्राम जो है बनाई है और वही लेबलिंग की है, ठीक है। लेबलिंग वैसे चेंज कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन मैंने बुक वाली बनाने का मकसद ये था कि आप लोग कन्फ्यूज ना हो। ओके जी, तो बी पॉइंट से ए पॉइंट तक वर्क निकालना है, यहाँ से यहाँ तक। अब जो डिस्प्लेसमेंट यहाँ से यहाँ तक कवर हुआ वो डिस्प्लेसमेंट कितना जी, डी वन, ठीक है। और जो इसके ऊपर फोर्स है ग्रेविटेशनल फोर्स, वो हमेशा डाउनवर्ड होती है, नीचे की तरफ है। अब ज़रा देखें इस केस के अंदर जो डिस्प्लेसमेंट है वो अपवर्ड डायरेक्शन में है डी वन, और जो वेट है वो एक फोर्स है तो वो नीचे की तरफ एक्ट हो रही है, क्योंकि हमने यहाँ पर जो है वो वर्क निकालना है gravitational field के अंदर रहते हुए, तो फोर्स जो ग्रेविटेशनल फोर्स होगी जो कि वेट के बराबर होती है, D upward weight downward, angle कितना बनता है इनके दरमियान 180 डिग्री, ठीक है, 180 डिग्री। तो आपने यहाँ पर थीटा की वैल्यू 180 पुट करनी है। तो चलिए देखते हैं जी, work from point C to point B is equals to force क्या है, वेट की फोर्स है डब्ल्यू, और कितना डिस्टेंस कवर किया जी, D one, cos of theta, theta की वैल्यू कितनी होगी 180 डिग्री। तो आपको पता होना चाहिए कॉस 180 पे कितना होता है, minus one, W D one into minus one आ गया आपके पास, ठीक है। तो ये बन जाता है जी minus W into D one, okay. तो ये हमारे पास आ गया जी सेकंड पाथ का वर्क। उसके बाद इसमें आ जाते हैं यहाँ पर, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ओके। अब यहाँ पर जो एंगल था वो 90 डिग्री था, यहाँ पर जो एंगल है उसको थीटा कहा गया है। ये एंगल कितना है जी, थीटा है, ओके। अब ऊपर से पॉइंट ए से पॉइंट सी तक बॉडी आ रही, पहले यूं गई थी फिर यूं गई थी, अब यूं आ रही है पॉइंट ए से पॉइंट सी तक। तो अब हमने वर्क निकालना है, the work from point A to point C. तो पॉइंट ए से पॉइंट सी तक हमने वर्क निकालना है। तो क्या करेंगे जी, W from A to C is equals to, अब यहां पर जो फोर्स है वो डाउनवर्ड एक्ट कर रही है इधर को, देखें जी ऐसे W, और जो डिस्प्लेसमेंट कवर हो रहा है वो D, वो इस डायरेक्शन में आ रहा है। तो इनके दरमियान एंगल कितना होगा जी, थीटा एंगल होगा। ये देखें ये एक लाइन है और ये दूसरी लाइन है, इन दोनों के दरमियान एंगल कितना है, ये थीटा। अगर मैं इसके पैरेलल ये लाइन ड्रा करता हूं तो इसमें भी एंगल कितना होगा, थीटा। ये मैथ्स का कंसेप्ट है, यानी अगर ये एक ऐसे मैं एक एंगल बनाता हूं थीटा, अब इस लाइन के पैरेलल में जितनी भी लाइंस ड्रा कर लूँ ना ऐसे, ये भी थीटा होगा, ये भी थीटा होगा, ये भी थीटा होगा, इसके साथ पैरेलल ड्रा करता रहूँ, ये सब के सब एंगल थीटा होगी। अब क्योंकि ये एंगल थीटा है तो ये वेट ऐसे डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, ठीक है, तो ये भी इसके साथ पैरेलल है, तो यहाँ पर भी एंगल थीटा ही होगा। तो अब इसके दरमियान कोई, अ, वैल्यू हमें पता नहीं है एग्जैक्ट वैल्यू कितनी है, तो ये थीटा है तो थीटा ही रहेगी। अब यहाँ वेट कितना है जी, फोर्स, अ, वेट के बराबर है डब्ल्यू, और, अ, जो डिस्प्लेसमेंट कवर किया वो कितना है जी, डी, साथ में आएगा कॉस थीटा की वैल्यू पता नहीं है तो थीटा ही रहेगी ऐसे। अब देखिए जी यहाँ पर ये हमारे पास आ गया जी थर्ड टाइम में वर्क, थर्ड पाथ में। अब ज़रा देखिए क्या इन तीनों को ऐड करने से टोटल वर्क ज़ीरो मिलेगा? ये तो है ज़ीरो, इसको तो ऐड करने की ज़रूरत ही नहीं है, ये तो ज़ीरो है। इसको और इसको ऐड करने से आपको वर्क ज़ीरो मिलना चाहिए। इसकी वैल्यू क्या है, माइनस डब्ल्यू डी वन, मगर ये तो डब्ल्यू डी कॉस थीटा है, ये अगर डब्ल्यू डी वन बने, इसको इसके साथ ऐड करेंगे तो फिर ये जीरो होगा, तो ये तो डब्ल्यू डी वन नहीं बना हुआ, तो फिर क्या टोटल वर्क जीरो नहीं है? जीरो है। अब जरा देखिए कि कैसे जीरो है, असल पॉइंट आपको अब बताने लगा हूं मैं। देखिए यहां लिखा हुआ है डब्ल्यू डी कॉस थीटा, ठीक है। आप ना इसको, इसको देखें, यहां से लेकर यहां तक ये लेंथ है डी, ठीक है, मैंने यहां पर भी शो किया, चले यहां देख लें। इसको आप इसके कंपोनेंट्स में ब्रेक करें, ठीक है। एक इसका कंपोनेंट किधर आएगा, यहां से डॉटेड लाइन से मैं शो करता हूं, एक कंपोनेंट इसका ये बनेगा, ये वाला, ठीक है, और दूसरा कंपोनेंट इसका यहां पर बनेगा ऐसे, इसी के साथ इक्वल होगा वो भी, ठीक है। ये एक ये कंपोनेंट बनेगा और ये एक ये कंपोनेंट बनेगा। ये फोर्स कौन सी है, डी वाली, या सॉरी डिस्प्लेसमेंट क्या लें, ये डी डिस्प्लेसमेंट है। यहां पर एंगल कितना है जी, थीटा है, ठीक है। तो एक इसका ये कंपोनेंट, दूसरा इसका ये कंपोनेंट बनेगा, राइट। अब आपको पता है कि फोर्स को जब हम रिजॉल्व करते हैं कंपोनेंट में तो एक कंपोनेंट परपेंडिकुलर होता है और एक होता है बेस। इस केस के अंदर समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है कि कौन सा परपेंडिकुलर है और कौन सा बेस है। याद रखो बच्चों, एक्चुअल फोर्स या एक्चुअल वेक्टर को आप हाइपोटेन्यूज लेते हैं, बाकी दोनों में से एक बेस होती है और एक परपेंडिकुलर। बेस की निशानी ये है कि एंगल थीटा हमेशा असल वेक्टर और बेस के दरमियान में होता है। यहां पर एंगल थीटा पाया जा रहा है, इसका मतलब ये बेस है और ये परपेंडिकुलर है। अब अगर ये बेस है तो इसके साथ कॉस थीटा आएगा, ये परपेंडिकुलर है तो इसके साथ साइन थीटा आएगा। इसीलिए मैंने यहां पर ये देखें, ये मैंने डी डिस्प्लेसमेंट रखा, ठीक है, इसको रिजॉल्व किया कंपोनेंट में, एक ये कंपोनेंट दूसरा ये कंपोनेंट। अगर ये डी है तो ये डी कॉस थीटा बनेगा और ये वाला डी साइन थीटा बनेगा, ठीक है। अब जरा गौर कीजिए कि यहां से लेकर यहां तक लेंथ किसके बराबर है, डी वन के, और डी जो हमारे पास ये वाला डिस्प्लेसमेंट है इसका एक कंपोनेंट वो भी डी वन के बराबर है। इस कंपोनेंट का नाम क्या है, डी कॉस थीटा। ये देखें डी कॉस थीटा किसके बराबर है जी, डी वन के। फिर सुने, यहां पर एंगल है थीटा, ये है डिस्प्लेसमेंट डी, इसको कंपोनेंट्स में ब्रेक करें, एक कंपोनेंट ये बनेगा, मैंने ब्लैक डॉटेड लाइन से शो किया, दूसरा कंपोनेंट यहां पर बनेगा। अब अगर एंगल थीटा यहां पर है तो थीटा हमेशा असल वेक्टर और बेस के दरमियान में होता है। ये हमारा असल वेक्टर है डिस्प्लेसमेंट का, और ये इसका एक कंपोनेंट, ये बेस वाला कंपोनेंट है, इसलिए ये d है तो ये d कॉस थीटा बनेगा, लेकिन ये d cos theta actually d one की लेंथ के बराबर है, इसीलिए लिखा कि d one is equal to d cos theta. इसको लाजमी अपनी बुक पे नोट कर लें ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। यहां पर आप रेफरेंस देंगे कि जो आपके पास डी वन है वो बराबर है जी डी कॉस ऑफ थीटा के, ठीक है। तो ये जो डी कॉस थीटा की वैल्यू है ना, ये डी कॉस थीटा की वैल्यू, इसकी जगह आप डी वन लिख दें, ठीक है। So the work is equals to W D one, ठीक है। इसकी जगह हमने क्या पुट कर दिया, डी वन, क्योंकि D cos theta D one के बराबर है। डी वन यहां से लेकर यहां तक लेंथ है और ये डी है उसका एक कंपोनेंट जो बेस है डी कॉस थीटा और ये डी वन दोनों लेंथ में इक्वल हैं, इसलिए डी कॉस थीटा को मैं डी वन से रिप्लेस कर देता हूं तो ये डब्ल्यू डी वन बन जाएगा, ठीक है। अब इन सबको मैं वर्क को जो है वो मैं ऐड करता हूं। टोटल वर्क जो आपके पास आएगा, वर्क टोटल वो आएगा जी work from point C to B, C to B plus work from point B to A, work from point B to point A plus work from point A to point C, work from point A to point C. ये आपने यहां पर तीनों को ऐड कर देना है। पहला वर्क कितना था सी से बी तक, वो तो था जीरो, ठीक है। और उसके बाद ये बी से ए तक जो वर्क था वो minus, minus W D one था, और डब्ल्यू ए से सी तक वो कितना था, डब्ल्यू ए से सी तक डी डब्ल्यू वन या डब्ल्यू डी वन, ये आ गया आपके पास। अब देख ली, ये डब्ल्यू डी वन, ये भी डब्ल्यू डी वन, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव, ये आपस में कैंसिल हो जाते हैं ऐसे, तो आपके पास जो टोटल वर्क आएगा वो क्या आएगा, जीरो। तो हमने देख लिया कि gravitational field के अंदर रहते हुए अगर हम एक क्लोज पाथ में वर्क करते हैं तो क्लोज पाथ में जो हमारा वर्क होगा वो क्या होगा जी, जीरो हो जाएगा। स्टूडेंट्स, अब हमने देखना है कि work done in the gravitational field is independent of path, मतलब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, यानी एक पॉइंट ये है दूसरा पॉइंट ये है, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक आते हुए जो वर्क होता है वो इंडिपेंडेंट ऑफ पाथ है। अब यहाँ से यहाँ इस पाथ से आए, जितना वर्क किया, यहाँ से यूं आए और फिर इस पाथ पे आए, उतना ही वर्क होगा, यानी इस पाथ पे जितना वर्क होगा इस पाथ पर भी उतना ही वर्क होगा। इसके अलावा आप यहाँ से यूं भी आ जाएं, ठीक है, पंजाब की बुक में एक और भी पाथ शो किया गया, एक तो ये पाथ है, दूसरा ये पाथ है और तीसरा ये पाथ भी शो किया गया। तो आप इस पाथ के अलोंग आएँ, चाहे इस पाथ के अलोंग आएँ, चाहे इस पाथ के अलोंग आएँ, जो आपके पास वर्क डन होगा वो सेम रहेगा, ठीक है। तो चलिए जी इसको मैथमेटिकली प्रूफ करते हैं। अब हमने क्या सपोज किया, ये ट्रायंगुलर पाथ ही हमने लिया है। अब इस ट्रायंगुलर पाथ में एक पॉइंट ए से पहले बी पर आएंगे और बी से फिर सी पर जाएंगे।
ए से बी पर और बी से सी पर। ये पहला पाथ, एक पाथ कर लें, चलें इसका पाथ टू मैंने नाम दिया है, ये एक पाथ है। और दूसरा पाथ कौन सा है कि आप ए से डायरेक्ट सी पर जा रहे हैं, ये दो पाथ हैं। हम प्रूव करेंगे कि इस पाथ के अलोंग जो वर्क है और इस पाथ के अलोंग जो वर्क है वो दोनों बराबर है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं जी पाथ वन के अलोंग वर्क कितना है जी। पाथ वन, पाथ वन में वर्क जो हम कैलकुलेट करेंगे वो वर्क कौन सा वर्क होगा, W from point A to point C, from point A to point C, ठीक है। तो आपको पता है वर्क किसके बराबर होता है, ठीक है, बताया था मैंने आपको, W is equals to F D cos of theta, ठीक है। और यहाँ पर जो इस ट्रायंगल में एंगल बन रहा है वो एंगल थीटा है, आपको वहाँ पर मैंने पहले भी बताया है। ओके जी, अब यहाँ से इधर आते हुए ये बॉडी यूँ आ रही है, इसके ऊपर जो, जो फोर्स एक्ट कर रही है वो वेट की फोर्स वो डाउनवर्ड एक्ट कर रही है, डिस्प्लेसमेंट ये इस डायरेक्शन में कवर करती है, वो डिस्प्लेसमेंट है डी। तो उस रिस्पेक्ट से फिर हमारे पास फोर्स आ गई डब्ल्यू, और डिस्प्लेसमेंट जो इसने कवर किया वो है D cos of theta. Angle कितना होगा, थीटा। किस तरह से थीटा, जैसे मैंने पहले बताया था कि देखो यहाँ पर एक एंगल थीटा है, जो कंसेप्ट आपको बताया था कि अगर एक दो लाइंस के दरमियान एक एंगल क्या है, थीटा ही है। अब इसके पैरेलल अगर मैं कोई भी लाइन ड्रा करूंगा इधर भी उतना ही एंगल होगा, इधर भी उतना ही एंगल होगा। इसी रिस्पेक्ट से ये एक लाइन है और ये दूसरी लाइन है, इनके दरमियान एंगल थीटा है। अब इसके पैरेलल ये वेट है, तो यहाँ पर भी जो एंगल बनेगा वो थीटा ही बनेगा। तो यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट डी है और जो फोर्स डब्ल्यू है उसके दरमियान एंगल थीटा है, इसलिए, अ, जो हमारा वर्क है from point A to point C that is equal to W D cos of theta. Okay, तो इसको मैं यहीं पे रोकता हूँ अभी, उसके बाद पाथ टू पे आ जाता हूँ। पाथ टू, ठीक है, पाथ टू में देखें जी, पहले आपको ए से बी पॉइंट पर आना है, इसके दरमियान कुछ वर्क होगा, फिर बी से सी के दरमियान जाना है, वहां पर कुछ वर्क होगा। इन दोनों को ऐड करेंगे तो पाथ टू का वर्क आपके पास बनेगा, ठीक है। तो पाथ टू में पहले हम वर्क कैलकुलेट कर लेते हैं point, point A to B, work from point A to point B. Point A से बी पे जाते हुए यहाँ से नीचे को आ रही है बॉडी, अब डिस्प्लेसमेंट डाउनवर्ड है और जो फोर्स इसको एक्ट कर रही है वो वेट की फोर्स है, वो भी डाउनवर्ड है, तो दोनों, अ, अलोंग द सेम डायरेक्शन में, और इस केस में जो एंगल होगा आपके पास क्या होगा, जीरो। ये डब्ल्यू फोर्स आ गई वो भी डाउनवर्ड, डिस्प्लेसमेंट जो है वो हमारे पास डी वन वो भी डाउनवर्ड, तो इस केस के अंदर थीटा की वैल्यू होगी जीरो डिग्री, ठीक है। तो वर्क कैसे निकलता है, फोर्स, फोर्स की जगह आएगा वेट, क्योंकि वेट एक फोर्स है, और डिस्प्लेसमेंट कितना ऊपर से नीचे आते कवर किया, यहाँ से लेके यहाँ तक इस ट्रायंगल की लेंथ कितनी है, डी वन, डी वन आ गया, ठीक है। और कॉज ऑफ ज़ीरो डिग्री। अब कॉस जो है वो ज़ीरो डिग्री पे क्या होता है आपको पता होना चाहिए, कॉस ज़ीरो डिग्री पे वन होता है, W D one into one, ठीक है, ये क्या बन जाता है डब्ल्यू डी वन। ओके, इसी तरह से अब हमने ये आधे हिस्से का पाथ फाइंड कर लिया। अब ये दूसरे वाला यहाँ से यहाँ आते हुए, यहाँ से यहाँ आते हुए देखें जो फोर्स है वो डाउनवर्ड एक्ट कर रही है, क्योंकि वेट हमेशा डाउनवर्ड ही होगा, किसी भी पॉइंट के ऊपर देख लें डाउनवर्ड डाउनवर्ड डाउनवर्ड। डिस्प्लेसमेंट हम इस तरफ देख रहे हैं तो डिस्प्लेसमेंट में और जो फोर्स है उसके दरमियान एंगल कितना बन रहा है 90 डिग्री का, ठीक है। इधर को डिस्प्लेसमेंट डी टू है, नीचे को वेट की फोर्स है, एंगल कितना बनता है 90 डिग्री का। तो यहाँ पर वर्क क्या होगा फिर आपके पास, work from point B to point C, point B to point C, तो वो वर्क आपके पास आ जाएगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है। तो फोर्स क्या है जी, वेट की फोर्स है, ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट जो हॉरिजॉन्टल पाथ में है वो डी टू है, डी टू नाम है उसका, ठीक है। साथ में क्या आएगा कॉस ऑफ थीटा, थीटा कितना है 90 डिग्री, यहाँ देखा आपने थीटा बराबर है 90 डिग्री के। ओके जी, कॉस 90 डिग्री पे क्या होता है, कैलकुलेटर आपको वैल्यू देगा जीरो, ठीक है, तो zero into something is zero, सही हो गया। तो हमारा जो टोटल, अ, आता है यहाँ पर वर्क वो कौन सा आता है जी, पॉइंट ए से बी और बी से सी तक, वो डायरेक्ट क्या बनेगा ए से सी तक, वो कैसे मिलेगा आपको, पॉइंट ए से पॉइंट सी तक वो मिलेगा जी आपको ये वाला work, work from point A to B plus work from point, कौन सा पॉइंट दूसरा जी, बी से सी, बी से सी, ठीक है। तो ए से बी तक वर्क है जी डब्ल्यू डी वन और बी से सी तक वर्क है जी जीरो, इसलिए हमारा जो टोटल वर्क बना from point A to C during path two वो कितना बना जी, total work W D one. लेकिन यहाँ पर तो डब्ल्यू डी कॉस थीटा लिखा हुआ है, तो जैसे हमने पहले सीखा था कि ये जो डिस्प्लेसमेंट डी है, ठीक है, इसको आपने कंपोनेंट में रिजॉल्व करना है। एक ये कंपोनेंट जो ब्लैक डॉटेड लाइन से शो किया, दूसरा ये कंपोनेंट जो मैंने ब्लैक डॉटेड लाइन से शो किया है, ठीक है, ये दो कंपोनेंट है। थीटा एंगल यहाँ पर है, तो एक्चुअली एंगल हमेशा असल वेक्टर और बेस के दरमियान में होता है। ये साइड बेस है, ये डी है, तो फिर ये डी कॉस थीटा बनता है क्योंकि बेस के साथ कॉस यूज होता है। ये परपेंडिकुलर है तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, इसमें मैं लिख देता हूँ डी साइन थीटा और ये बन जाएगा डी कॉस ऑफ थीटा। तो आप देख सकते हैं कि डी कॉस थीटा और ये डी वन दोनों बराबर है, इसलिए मैंने लिखा था D one is equal to D cos theta. तो यहाँ पे रेफरेंस दे देंगे as D one is equals to D cos theta. तो वर्क आपके पास क्या रहेगा, डब्ल्यू, इसकी जगह आप लिख देंगे जी डी वन, ये जो डी कॉस थीटा था इसको रिप्लेस कर दिया डी वन से। तो आप देख सकते हैं कि ये पाथ वन में जो टोटल वर्क आया वो डब्ल्यू डी वन है, पाथ टू में जो टोटल वर्क आया वो भी डब्ल्यू डी डी वन है। तो इस तरह से हमारे पास साबित हो गया कि gravitational field के अंदर रहते हुए आप किसी भी पाथ से एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक आ जाएं, जो वर्क है वो आपका सेम रहता है, ठीक है। यहाँ से यूँ हमने वर्क निकाल लिया, इस पॉइंट से भी हम इस पॉइंट तक वर्क निकाल लिया, दोनों की वैल्यू जो है वो आपके पास सेम आई। तो बच्चों ये था हमारा आज का टॉपिक। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है या किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन के अंदर आप ज़रूर पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।